ज़बरदस्त कंपनी है और अपनी इंडस्ट्री में नंबर वन है। तो लगातार इसमें काफ़ी गिरावट है और हम बताएंगे कि किस प्राइस पे मिल रहा है और आने वाले समय में कितना रिटर्न मिल सकता है या पास्ट कैसे रिटर्न रहे हैं, ये देखते हैं। चलिए यहाँ पे देखिए हमारा चैनल है, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया या फिर बेल आइकन नहीं प्रेस किया ज़रूर कर दें ताकि आपको नई वीडियो की सूचना प्राप्त होती रहे। तो पहले हम प्रोडक्ट्स देख लेते हैं जिससे आप लोगों को भी आइडिया हो जाए कि कंपनी बेसिकली करती क्या है। बैटरी से रिलेटेड कंपनी है और four wheeler batteries, three wheeler batteries, two wheeler batteries, Exide e ride batteries, Exide bat mobile batteries etcetera etcetera ये बनाती है। और इनका इंटरनेशनल, नेशनल सब जगह व्यापार है, यानी बैटरीज एक्सपोर्ट भी करती हूँ और इन कंपनियों के नाम से जानी जाती है Exide, Chloride, Seal, Index, Dynex, Black Panther international market में। तो बैटरी सेक्टर की या बैटरी की ये ज़बरदस्त कंपनी है अपने सेक्टर में। और भारत में अभी इसकी क्या स्थिति है, चलिए। Exide Industries लिमिटेड आज जून तेरह दो हज़ार उन्नीस है, चार बज सॉरी दो बज के चौंतीस मिनट है और दो सौ छः रुपये के भाव पे ट्रेड हो रहा है, यानी तीन रुपये तीस पैसे की डाउन साइड है। लो बनाया था इसने एक साल का एक सौ चौरानवे रुपये तीस पैसे और हाई था तीन सौ चार रुपये। और अगर हम इस चार्ट में एक चीज़ देखें तो हम देखते हैं कि दो सौ छः के आसपास जो चल रहा है ये कितने साल पहले था। और हाँ, यहाँ पे यानी फरवरी 2017 में ये भाव था जो आज जून तेरह 2019 को है। और मार्केट कैपिटल है इसका सत्रह हज़ार छः सौ बीस करोड़ की एक मिड कैप कंपनी है। ईपीएस है nine point nine three, P ratio है इसका twenty point eight eight, industry P है ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव टू और book value seventy point four four, price to book है टू पॉइंट नाइन फोर और फेस वैल्यू एक की रह गई है। डिलीवरेबल है फोर्टी फोर परसेंट के आसपास। हम रिजल्ट्स भी देखेंगे, फिर उसके बाद कुछ थोड़ी सी बात करेंगे। हाँ, यहाँ पे देखिए टॉप सेगमेंट्स में अगर हम आते हैं तो कंपनी बेसिकली जो इसको तिहत्तर परसेंट के आसपास की जो इसकी आय है, जो इसका व्यवसाय है, storage batteries and allied products से, लेकिन 25 यानी 26 परसेंट के आसपास लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस है। तो एक्साइड लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस में भी है।
और डिविडेंड पेइंग स्टॉक है, पिछले साल भी दिया था, इस साल भी देंगे, और नंबर वन है अपनी इंडस्ट्री में। तो नंबर वन की एक बेहतरीन कंपनी। लेकिन हमें दो कारणों से अभी थोड़ा सा गिरावट इसलिए हम देख रहे हैं कि लगातार होता क्या है कि जो ऑटो सेक्टर जिनके लिए बैटरीज बनाती है, तो आप सबको पता है पिछले कई सालों से, दो तीन सालों से ज़बरदस्त दबाव है और गवर्नमेंट का भी एक रुझान है कि भारत में कुछ आने वाले समय में सब इलेक्ट्रिक कार्स हो जाएं, जिससे कि पोल्यूशन जो है थोड़ा सा कम हो, क्योंकि कई शहरों में बहुत, दिल्ली में तो ख़ासकर बहुत ज़्यादा पोल्यूशन है, तो इस वजह से अभी इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा दे रही है। लेकिन आने वाले समय में जब इलेक्ट्रिक वाहन ज़्यादा बनने, प्रोडक्शन उनका शुरू हो जाएगा, बिकने शुरू हो जाएंगे, तो बैटरी की ऑब्वियसली डिमांड होगी और एक्साइड बैटरी को भी काफ़ी अच्छे ऑर्डर्स मिलने की संभावना है। तो इस तरीके से हम अब फाइनेंशियल देख लेते हैं कैसे हैं। यहाँ पे देखिए, अगर हम दिसंबर 18 और मार्च 19 क्वार्टर फोर में कंपेयर करते हैं तो नेट सेल्स में जहाँ दो हज़ार चार सौ छियानवे करोड़ की थी दिसंबर 18 में, वही मार्च 19 में हो गई दो हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे करोड़, यानी कि चार परसेंट के आसपास की अपसाइड है। वही नेट प्रॉफिट में भी जहां 155 करोड़ थी दिसंबर 18 में, 210 की हो गई मार्च 19 में, 35% के आसपास की अपसाइड है। और मार्जिन में भी यहाँ एक दशमलव आठ पाँच परसेंट की अपसाइड है, जो कि एक बेहतरीन है। लेकिन अगर हम ईयर ऑन ईयर भी देखते हैं तो ईयर ऑन ईयर भी देखिए, जहाँ चौबीस चौबीस सौ उनसठ करोड़ की नेट सेल्स थी, वहीं पच्चीस सौ अट्ठानवे करोड़ की हो गई मार्च उन्नीस में, मार्च अठारह के मुकाबले मार्च उन्नीस में, तो यहाँ five point six six percent की अपसाइड है। और नेट प्रॉफिट में भी ग्यारह परसेंट के आसपास की अपसाइड है और मार्जिन में भी इन्होंने जो है अपसाइड ही है थोड़ी सी zero point six two percent की। तो नो डाउट इनके रिजल्ट्स अच्छे आए हैं और इस वजह से नहीं इसमें कोई प्रभाव पड़ा है। तो बेहतरीन कंपनी है। अगर आपको दो ढाई सालों के पहले वाले रेट पे अगर मिल रहा है तो हमें लगता है कि जो लंबे समय के निवेशक हैं वो इसमें ख़रीदारी कर सकते हैं। अगर उनको बैटरी सेक्टर पसंद है या बैटरी का जो स्टॉक है ये, अगर ये कंपनी पसंद है, हमारा राजा बैटरी भी या Exide Industries भी उस पर भी बनाऊंगा, तो Exide Industries मुझे काफ़ी अट्रैक्ट करती है। लेकिन अभी थोड़ा इसका समय नहीं है, लेकिन आने वाले समय में हो सकता है कि ये अच्छा रिटर्न देना शुरू करे। और दो सेगमेंट्स में जो काम करती तो बहुत ही बढ़िया है, इंश्योरेंस से भी है और इंश्योरेंस भी ऐसा सेगमेंट है कि आने वाले समय में ये एक ज़बरदस्त बिजनेस बनेगा। जैसे जैसे जागरूकता लोगों में फैलेगी, लोग इंश्योर्ड अप होना शुरू हो जाएंगे। तो शेयर होल्डिंग में अगर हम देखते हैं तो प्रमोटर्स के पास है forty five point nine nine percent की और ज़बरदस्त होल्डिंग के साथ कोई भी शेयर गिरवी नहीं रखा हुआ इन्होंने। और one forty eight F I Is हैं, म्यूचुअल फंड्स की वन थर्टी स्कीम्स ने पैसे लगा रखे हैं और इंडिविजुअल्स है ten point two five percent के आसपास। दोस्तों ये डिस्कस करना था कि एक्साइड बैटरी के बारे में एक हमारे सब्सक्राइबर मित्र ने अभी पूछा था, तो मैंने कहा चलो एक वीडियो बना देता हूँ, क्योंकि इसके पहले बनाया तो था लेकिन क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स के बाद मैंने नहीं बनाया था। तो रिजल्ट्स नो डाउट अच्छे आए हैं और एक अच्छी कंपनी है, अभी गिरी हुई है। इस गिरावट में आप चाहें तो थोड़ी-थोड़ी ख़रीदारी कर सकते हैं लंबे समय के लिए। Thank you for watching this video.